अड़ाए हलो फ्रेंज तो आप सबी को स्वाग दे आजका मेरा निव फ्लॉक में तो गाइस आज में यहाँ पर इस पेर को इस चगा से निकालने वाला हो क्योंकि यह हमारा केत के बिल्कुल बीच में और इसे वाज़ा से में इसको निकालने जाड़ा हो इधर से और इसको सिफ्ट करकर में दुस्रे जगा पर लगाँगा और फेला लगाँगा उस तरफ महां पर लगाँगा तो गाइस चलो इसको निकाल दे इस पेर को में जर से ही निकालने वाला हो इसका खुटना पड़ेगा इसको देड़ एचे निकाल रहा हो चोल के साथी लगबग मेने इसके चारो और गट्या बने चुका हो और अभी में इसको भा़र निकालने का है तुछ तो गाइस पहार आए इसको जड़ के साथी भा़र निकाला बड़ेगा तो गाइस और अब ये जर से ही बाहर निकल चुका है और अब इसको दुसरे तरब शिफ्ट करना पड़ेगा अब देखिये इधा इतना गटा हुआ है और इसको में लेदा करने आपाँ जालने माना हुआ गाइस देख सकते हुआ है इतना बड़ा है बिल्कुल फ्रेश है अब मैं इसको यहां पर जाल रहो अब इसको अंदर डाल लेते है इसको अंदर दख पूंचा दिया है करने आपाँ है करने दाल जाते हैं इसको अंदर जाल लेता है करने आपाँ सब्सक्राइब आपने मिटितार आप अच्य से इसके प्रेस कर दिया आपने आपने अब यह बिल्कुल आच्य से बत्स कर चुछताईगा और यह बिल्खुल भी नहीं मड़ेगा और इस तरह से अगर आप भी बिल्खुल एसा ही पेर लगाएंगे तो 60% से भी ज्यादा बचने का चांश है और इसलिए मैं भी इसी तरह से लगागा हूँ आप दो पेर लगाया यह यहां पर दूसरा भी इस तरह लगाया हूए और अभी में इस बेबी ट्री को पानी देने के लिए जारा और जार किन बर फले करा कर यहां पर लता राओं इसको पानी देते थे और दूसरे पेर को भी देना पड़ेगा पानी इआ पर गैज मैंने दो पेर लगाने का रीजन के आए वो भी पताने वा लाग क्यूंकि यह मैंने दो पेर इधर लगाए है ताकि यह बड़े होकर यहां पर जो यहां पर इस तरफ स्विमिंग यहां पर टैंकी है मसली का क्वा बन रहा है और इसके सामने ही बिल्कुल दो फिर फिरे का पेर लगाया है क्योंकि जब यह बढ़ा होगा ना तब उपर से डाइप पनने में बहुत मजाएगा इस टैंकी के अंदर और इसमें पिंग भी बना कर खेल सकता है जब यह बढ़ा होगा तो तो गाइस आप सभी को आज का वीडियो के सबागा प्लीज कॉमेंट करकर बताने बिल्कुल मत बुलना है अगर नहीं है तो सब्सक्राइब करकर रिजाना है और मिलते हैं नेक्स्ट व्लोक में तब तक के लिए टेक्यार और अब यह फिर फिडियो क पेर बढ़ने के लिए तयार है